हेलो बच्चों, चलिए आज हम मात्रा में ओ की मात्रा पढ़ेंगे, ठीक है? तो अभी तक हमने स्वर वर्ण के जितने मात्रा चिन्ह हैं आ से ऐ तक हम पढ़ चुके, ठीक है? तो आज पढ़ेंगे ओ की मात्रा। तो ओ की मात्रा हम कैसे लिखते हैं, ठीक है? तो ये है आपका अक्षर ओ और उसका मात्रा चिन्ह है ऐसे, ठीक है? अगर हम किसी अक्षर पे जोड़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे जोड़ा गया है, देखिए, म में ओ की मात्रा मो, घ में ओ की मात्रा घो, त में ओ की मात्रा तो तो हम भी जोड़ेंगे कैसे, ठीक है? तो देखिए, अगर हम म में ओ की मात्रा जोड़ेंगे तो कैसे लिखेंगे? म में ओ की मात्रा होता है मो। मो से क्या होता है बोलिए तो? मो से हम क्या लिख सकते हैं? मोर। म में ओ की मात्रा र, मोर, ठीक है? ये शब्द हम लिख सकते हैं मात्रा जोड़ के। अब देखिए घ में जोड़ेंगे, घ युक्त ओ की मात्रा, ठीक है? घो। घो से क्या होता है? घो से होता है घोड़ा, ठीक है? घ में ओ की मात्रा, ड में आ की मात्रा, क्या बना? घोड़ा। अभी त में जोड़ेंगे, ठीक है? ये आपका त युक्त ओ की मात्रा क्या बनेगा? यह तो हो गया, ठीक है? तो से क्या होता है? तो से होता है तो ता, तो ये आपका शब्द तोता बना, ठीक है? इसी तरह से हम बाकी सारे अक्षरों में भी ओ की मात्रा जोड़ के हम उसे लिख और पढ़ सकते हैं, ठीक है? तो देखिए यहाँ पे है क्या है, ख र ग में ओ की मात्रा गो श, खरगोश। त में ओ की मात्रा तो, ता, त में आ की मात्रा ता, तोता। म में ओ की मात्रा मो र, मोर। घ में ओ की मात्रा घो, ड में आ की मात्रा डा, घोड़ा। अब देखिए बाकी सारे शब्द भी ऐसे हम पढ़ सकते हैं, आप भी पढ़िए, ठीक है? और अच्छे से पढ़िए और देखिए कि हम ओ की मात्रा जोड़ के हम उसको कैसे पढ़ते हैं। च में ओ की मात्रा चो र, चोर। म में ओ की मात्रा मो र, मोर। श में ओ की मात्रा शो र, शोर। छ में ओ की मात्रा छो, ट में आ की मात्रा टा, छोटा। म में ओ की मात्रा मो, ट में आ की मात्रा टा, मोटा। इसी तरह से अब बाकी सारे शब्द भी पढ़िए, ठीक है? और पढ़ने की प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.